Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जो लोग इस चैनल को पहले से फॉलो करें उन्हें अच्छी तरह से पता है कि इस चैनल का यूएसपी यही है कि मैं उन टॉपिक्स के ऊपर वीडियो लेकर आता हूं जिसके ऊपर मैं मैक्सिमम लोग बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं। और आज का टॉपिक बिल्कुल वैसा ही है, जो बातें मैं आपको बताऊंगा अगर आप उन्हें फॉलो करते हो तो आपके बाइक या scooter का इंजन काफ़ी लंबे समय तक चलाने के बाद भी अस्सी हज़ार एक लाख किलोमीटर या उससे ज़्यादा चलाने के बाद भी बिल्कुल मक्खन की तरह चलेगा, आपको इंजन का काम नहीं कराना पड़ेगा। तो जस्ट इन पॉइंट को आप फॉलो करें। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें, साथ ही आप अपने बाइक या scooter के इंजन की सर्विसिंग कितने किलोमीटर चलाने के बाद करते हैं आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। और फ्रेंड देखो, आज के इस वीडियो में आपके सामने इंजन break-in period का एक बिल्कुल नया एस्पेक्ट, एक ऐसा पॉइंट आपके सामने रखने वाला हूं जिसके ऊपर में मैक्सिमम लोगों का ध्यान बिल्कुल नहीं जाता है। देखो, जब भी हम कोई भी नई बाइक या scooter खरीदते हैं तो अक्सर क्या होता है, सेल्समैन, सेल्स एग्जीक्यूटिव या जो सर्विस इंजीनियर वगैरह होता है उससे हमें राय मिलता है। मैंने भी कई वीडियोस आपको इसके बारे में बताया। इनफैक्ट ये वाला पॉइंट तो आप सबको पहले से पता ही होगा कि अक्सर हमें ये सुनने को मिलता है कि शुरुआत में नई गाड़ी के इंजन को रेड लाइनिंग नहीं करना चाहिए, शुरुआत में हमें हाई स्पीड में नहीं चलाना चाहिए, कुछ देर के लिए चलाओ तो दिक्कत नहीं है लेकिन लगातार सत्तर अस्सी सौ या उससे ज़्यादा के स्पीड में नहीं चलाना चाहिए, उससे इंजन को नुकसान होता है। और हमें यह भी सुनने को मिलता है कि कम से कम पहली सर्विसिंग जो है वो हमें जरूर करानी चाहिए और टाइम से जाके करा लेनी चाहिए। कुछ कंपनी तीस दिन में बुलाती है, कुछ कंपनी पैंतालीस साठ दिन में बुलाती है, तो ये राय तो हमें मिलता ही है। और अब मान लेते हैं हम कि आपने इन सब पॉइंट को फॉलो किया, ठीक है, आपने हाई स्पीड में भी नहीं चलाया और आपने फर्स्ट सर्विसिंग भी जाके टाइम से करा लिया, लेकिन जो नया वाला इंजन ऑयल आपकी गाड़ी में डाला गया इंजन में, वो कई बार मुसीबत का कारण बनता है, उससे इंजन को नुकसान होता है। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। देखो, मैंने as a workshop manager Honda में, Bajaj में काम किया है, मैंने कई तरह के इस तरह के केसेस को देखा और मैंने अक्सर देखा कि बहुत बार कई सारे लोग कई अलग अलग वजहों से अपने बाइक या scooter को ज़्यादा नहीं चला पाते, वो बिजी रहते हैं, जॉब है, बिजनेस है, कोई और भी काम वगैरह, तो बहुत ही कम चलाते हैं। लेकिन चूंकि फर्स्ट सर्विस का एक टाइम पीरियड होता है कि भाई वहां तक जाकर आपको करा लेना है, तो मैंने कई बार देखा कि सर्विस सेंटर में वैसी गाड़ियां आती है जो कि बहुत कम चली हुई होती है, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ किलोमीटर चली हुई होती है, कई बार तो दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ किलोमीटर चली हुई गाड़ी भी फर्स्ट सर्विसिंग के लिए आ जाती है क्योंकि उनको वारंटी चाहिए, एक टाइम पीरियड होता है। अब देखो दिक्कत क्या है, ये मैंने आपको पहले ही बताया है कि शुरुआत में क्या होता है कि किसी भी गाड़ी का जो इंजन है, शुरुआत में उसका इंजन का जो मेटालिक सरफेस होता है, अलग अलग पार्ट्स का जो सरफेस होता है, वो पूरी तरह से चिकना यानी कि स्मूथ नहीं होता है, पार्ट्स रफ सरफेस वहां पे होता ही है। हालांकि इन सारे पार्ट्स को बहुत ही प्रिसाइजली मशीन से बनाया जाता है, चूंकि ये मेटालिक पार्ट्स है तो सरफेस में थोड़ा बहुत तो इंप्योरिटीज रहता है, वहां पे रफनेस होता ही है। और शुरुआत में आपने भी गौर किया होगा कि शुरू में क्या होता है कि बाइक या scooter का जो इंजन है वो शुरू में ज़्यादा गर्म होता है, ओवर द टाइम जो गर्म है वो कम होने लगता है। इसके पीछे वजह यही होता है कि शुरुआत में ये जो मेटालिक पार्ट्स है ये आपस में ज़्यादा घिसते हैं, घिसने की वजह से क्या होता है, हीट जनरेट होता है। एक तो इंजन गर्म हो रहा, दूसरा जब ये घिस रहे हैं तो उस टाइम पे क्या होता है, इन पार्ट्स का वेयर एंड टेयर होता है और उस वजह से ओवर द टाइम क्या होता है कि ये पार्ट्स चिकना होते जाते हैं। और मैं बताना चाहूंगा कि ऑन एन एवरेज कम से कम एक हज़ार किलोमीटर का टाइम लग ही जाता है। जब आप एक हज़ार किलोमीटर चला लेते हो तो ये पार्ट्स ज़्यादा बेहतर तरीके से स्मूथ हो जाते हैं और उसके बाद ज़्यादा बेहतर तरीके से सिंक्रोनाइज वे में जो है वो अपने काम को कर पाते हैं। इससे जो इंजन की हीटिंग है वो कम होती है और माइलेज भी है वो इंप्रूव हो जाता है। तो टेक्निकली तो ये होता है, लेकिन वैसे लोग जो बहुत कम चला के 200, 300, 400 किलोमीटर चला के ही फर्स्ट सर्विसिंग करा लेते हैं, इंजन ऑयल को चेंज करा लेते हैं, उसके बाद प्रॉब्लम कहाँ पे आने लगता है समझो आप। दोबारा जो फ्रेश वाला इंजन ऑयल डाला गया है उसके बाद आप चलाना शुरू करते हो, ठीक है। तो एक बात तो पहली बात आपने कम जो चला के ही सर्विसिंग करा लिया है, तो उसके बाद जब आप हज़ार किलोमीटर बारह सौ किलोमीटर तक चलाते रहते हो तो उस टाइम पे ये जो पार्ट्स है, और अक्सर मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहूँगा कि अगर जो फर्स्ट वाला इंजन ऑयल निकलता है उसको अगर आप अपने उंगलियों के बीच में रख के देखोगे तो आप देखोगे कि वहाँ पर आपको मेटेलिक जो है वो मेटल के छोटे छोटे कण जो है, मेटल के पार्ट्स है वो आपको फील होंगे। शुरुआत में इंजन ऑयल ज़्यादा गंदा भी होता है, लेकिन कम चला हुआ बाइक या स्कूटर का इंजन ऑयल दोबारा क्या होता है कि जब आप चलाना शुरू करते हो तो उसके बाद भी ये पार्ट्स में है वो स्मूथनेस नहीं होने की वजह से वो मेटल के पार्ट्स चिप ऑफ होते रहते हैं, वो फ्रेश वाले इंजन ऑयल में मिलते जाते हैं। दूसरी तरफ बहुत से लोग सोचते हैं कि फर्स्ट सर्विसिंग तो हो चुका, अब हम लोग हाई स्पीड में चलाएंगे, उससे अलग नुकसान होते जाता है। और चूंकि जो फ्रेश वाला इंजन ऑयल है वो 500-600 किलोमीटर चलने के बाद ही 1000-1200 किलोमीटर तक पहुंचता आपकी गाड़ी, तो उस बीच में क्या होता है कि बहुत सारे पार्ट जो है मेटल के वो नए वाले इंजन ऑयल में मिल जाते हैं। और उसके बाद ऑयल फिल्टर होने के बावजूद कई केसेस में देखा गया है कि वो मेटल के पार्ट्स ओवर द टाइम क्या करते हैं, क्योंकि सेकंड सर्विसिंग आप कब कराओगे, 3000, 4000 या 5000 किलोमीटर तक ही चलाते हो, उसके बाद ही कराते हो। तो इस बीच में जो आप चलाते जा रहे हो उसके वजह से वो जो मेटेलिक पार्ट्स है वो इंजन के बहुत सारे पार्ट्स को डैमेज करते जाते हैं। और मैं आपको ये बिल्कुल क्लियर करना चाहूँगा कि इसका जो रिजल्ट है, ये जो डैमेज हो रहा है सेकंड वाले इंजन ऑयल की वजह से, ये आपको तुरंत देखने को नहीं मिलेगा। जब आप चलाना चलाते रहोगे, 20,000, 30,000, 40,000 किलोमीटर चल गया, 50,000 किलोमीटर चल गया, उसके बाद देखते हो कि कई सारे बाइक या स्कूटर के इंजन खुलवाना पड़ता है, काम कराना पड़ता है, क्योंकि उन्होंने शुरुआत में ये वाला गलती किया होगा और उसका रिजल्ट आगे चल के ओवर द टाइम दिखने लगता है, क्योंकि ये वाली गलती की वजह से बहुत सारे पार्ट्स का जो लाइफ है वो कम हो जाता है, पार्ट्स डैमेज हो जाते हैं, धीरे धीरे डैमेज होने लगते हैं और उस वजह से भी इंजन बहुत सारी गाड़ियों का जो है वो जल्दी खुल जाता है। कई बार तो 30-35 हज़ार किलोमीटर में भी इंजन खुल जाता है इस एक गलती की वजह से। बहुत से लोग इस पॉइंट से वाकिफ नहीं होते हैं, उनको मतलब फर्स्ट सर्विसिंग हो गया, इंजन ऑयल चेंज हो गया, अब मस्त चलाओ, अब दिक्कत नहीं है, उसके बाद सेकंड सर्विसिंग भी टाइम से करा लिया, लेकिन इस बीच में ये सारा गड़बड़ हो जाता है। मुझे लगा कि इस पॉइंट के ऊपर वीडियो बनाना चाहिए, आपको ये समझाना चाहिए कि इस तरह के सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए। शुरुआत में तो मैं आपको ये राय दूंगा कि शुरू में अगर आप कोशिश करो कि फर्स्ट सर्विसिंग तक कम से कम तो 800 से 1000 किलोमीटर चलाओ, उसके बाद जाके फर्स्ट सर्विसिंग कराओ। और शुरुआत में भले टाइम नहीं मिले तो रात में चला लो, किसी टाइम चला लो, लेकिन शुरुआत में आप थोड़ा गाड़ी को चलाओ अपना, ताकि run-in period अच्छी तरह से निकल जाए और जो मेटल के पार्ट्स है वो सारे ज़्यादा बेहतर तरीके से स्मूथ हो जाए। तो ये तो हो गया पहला प्रायोरिटी, आपको ये करना चाहिए। सेकंड मैं आपको बताना चाहूँगा, फिर भी चलो आपने नहीं चला पाए, ठीक है, किसी वजह से आप नहीं चला पाए, आपको प्रॉब्लम हो गया, आपको टाइम नहीं मिला, उसके बाद क्या करना चाहिए। तो अगर आप 300-400 किलोमीटर के बाद, 500 किलोमीटर के बाद पहला वाला इंजन ऑयल चेंज करा लेते हो, तो उसके बाद मैं आपको राय देना चाहूँगा कि जो दूसरा इंजन ऑयल है वो थोड़ा सा पैसा भले आपका खर्च हो जाए, लेकिन आप क्या करो कि 1500 किलोमीटर या बहुत ज़्यादा तो 2000 किलोमीटर चलाने के बाद आप सेकंड वाला इंजन ऑयल जो है उसे चेंज करा लो, फ्रेश इंजन ऑयल डला लो।
उसके बाद प्रॉब्लम जो है ये वाला देखने को नहीं मिलेगा। तो ये मेरे तरफ से राय रहेगा अगर आप चाहते हो कि लंबे समय तक आपके बाइक या स्कूटर का जो इंजन है वो हेल्दी रहे, सेफ रहे। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.